कि अच्छ आपको वाशिंग मशीन की क्लिनिंग पता हूं यह बहुत ज़रूरी होती है हर छे महीने बार इसको ज़रूर कर लें इसमें समय अटोमेट्थिक वह बटन होतस है अर्य बहुत अप क्लेनिंग दा है na spending के इसेसे कि पाने उपर तक घा है, नियुंग फिर आख शब्लिच के आप प्लीच ऑप कपड़ों के लिए कुछ टाइम के लिए भीगा रहे और मैं यह लेखें यह मैंने बहुत अच्छे से क्लेल कर लिए आपके किसी भी ब्रेश को लेके और उसमें थोड़ा थोड़ा दिप कर ले और दिप कर करके और इसकी पूरी क्लेलिंग कर लिए इसका एक वह अंदर फिल्टर हो होते हैं वह तो निकालें वह मैंने बहुत अच्छे तरीके से वाश कर लिया है यह पढ़ागा है इसका थोड़ी दे पहने इसका बिल्कुल ब्लैक कर लिया है और इसी तरह इसके अंदर की जगा भी बिल्कुल ब्लैक थी लेकिन आप वह बहुत हद तक बिटर होगी है इसलिए वह साम वाला पाहन लिक्विट डालके कुछ टाइम के लिए तकरीबन 20-25 मिनट के लिए इसको छोड़ें उसके बाद फिर इसकी क्लीन शूरू करें पहले उपर से सारी क्लीन करें उसके बाद यह अंदर का यह टाब इसको क्लीन करें यह थोड़ा-थोड़ा हाथ से आपे पीछे हो जाता है अब उसके बाद यह है वो हम इसको ओन कर देंगे तो यह अपना बाकी काम यह फुट करेंगे उपर की क्लीन हमें करने होती है अज यह बाकी काम अंदर का फुट जरी है बहुत हर्दक लीन होगी है लेकिन 6 महीने का तार्गिट रखें तो पीड़ी आपको मेहनत नहीं करने पड़ेगे इस तरह सी पूरी क्लीन हो जाएगी बहुत आसान से इसका तरीका है कि आप उसको और अगर दूसरी भी है तो आप उसमें पानी भरके और उसमें ब्लीच और दिश्वोश्य डालके और रखके और उसके पाद फिर इसको इस तरीके से क्लीन करें अब ये मैं इसका पॉस मेंने किया बता अब ये मैं पॉस अटा दूँगी अब ये अपना काम सुरू पर देगे इस इतने ही टाइम लगै ना उस आए पूरी बूरी क्लीन हो जाएगी यह देखें नाजरीन बहुत अच्छी सी क्लीन हो गई है इसका आसान तरीका यही है जो मैंने आपको बता दिया लेकिन इसको छे महीने में ज़रूर वाश करें वरना टाइम बहुत लेता है क्योंकि मुझे अभी साल हो गया तो मुझे आज बहुत टाइम लगा है बहुत ने करें छे महीने के अंदर अंदर क्लेनिंग कर लें जाए के कपड़े वाश करती है आपके इतने काम आसान करती है तो इसको भी थोड़ी खिद्मत चाहिए तो ख्याल रखनें अपनी चीजों का इंशाल्ला वीडियो पसंद आए तो ज़रूर बताएं बहुत शुक्रियां अलाफेश